स्वाधी स्ट और ट्रेडिशनल लौकी की सबजी इसके सिंपल कुकिंग रेसिपी जानने के लिए वीडियो को एंग तक देखे और हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए बद थोड़ी अलग तरीके से बहुत ही सिंपल कुकिंग रेसिपी है और ये है लौकी इसको घीया या दुदिया भी बोलते हैं तो इसके लिए चलिए देखते हैं कि हमें किन चीजों की आवशकता है करणे है करना हैं और अब दस unable मिर्च जीरा लिया है और प्रचान कोस में मिर्च आपुए कर लिए लारी को सब्सक्राइब करना है और साथ को तो करना है जाएँ तो चलिए अब हम तड़का मारते हैं सबसे पहले हम डालेंगे जीरा तो जीरा इसमें डाल देते हैं जीरा जब भून जाएगा थोड़ा सा गैस यहां पर हम थोड़ा स्लो कर देते हैं इसमें तालेंगे एज चुटकी के गरीब हम हींग पिंक को भी इसमें बूलेंगे गैस ता जो फ्लेम रहा है हम पर हमें स्लो ही रखना है ज्यादा फास नहीं करना है और जाप जीरा अच्छे से बून जाएगा तो हम इसमें डालेंगे हमारा जो अमने लस्ल रखा है उसको हम डाल देंगे अब तो मैं यहां पर डाल रही हूं लसन इसको बड़ा भी मतब ऐसे रख सकते हैं छोटे भी कट कर सकते हैं यह डालके हम इसे चला लेंगे लसन हमारा ब्राउन हो गया है अब हम इसमे डालेंगे जो हमारी सुखी मेचे है उसे की जानरा विपतर सुखी मीर दालने के डाल कि पूरा आप हम आपकर हम इसको पूरा अब जलाना नहीं है लेकिन इसको अच्छी तरह सेुगना है जब तक वर्णिक वाला अब गुंआ है इसको थोड़ा सा भूनना है हमें अच्छे से तभी ये वाली रेसिपी में लौकी का बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है तो इसको हम अभी भून लेंगे देखे जिस तरह से मैं भून रही हूँ गैस का फ्लेम मैं मीडियम कर रही हूँ यहाँ पर अब आप देखेंगे कि मिर्ची का जो कलर है वो पुरा अच्छे से चेंज हो गया है तो यह स्टेच पर हम क्या करेंगे हम डालेंगे जो हमने लौकी को कट करके रखता है वो वो डाल देंगे मैंने यहाँ पर गैस को स्लो कर दिया है और अभी मैं इसमें लौकी डाल रही यह रेस्पी बहुत बढ़ियां लगती है स्पेशली मेरी मॉम की हमेशा बनाती थी तो मुझे यह काफी पसंद है बतकन से इसने मैंने सोचा कि यह आपके साथ भी शेयर किया जाए सूकी सबजी है बनाने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा जादे महनेत नहीं लगेगी अब इसको अच्छे से हमें चलाना है तो अठ्वाष्ट करनें के बाद गैस हमें फास करना है व्लेम फास करना और ताकि जो इसका लौकी का पानी फोड़ा सा निकल के सूपने लगे तो हम इसको फास कर देंगे और अभी हम इसमें हल्दी उपर से डाल देंगे आप और इसमें इसको उपर यह से प्रिपर करके बाद में अच्छे से पूरी तरह सारी सब्जियों में मिक्स हो जाता है तो अभी यह अच्छे से हम चला लेंगे इस तरह से पुरा चला लीजे तो आप अपने स्वात के अनुसार नमक डाल लीजे नहीं है अपने स्वात के अनुसार नमक का इस्तिमाल कीजे और फिर हम इसे एक अच्छा मिक्स देंगे कर लीजे इसकर मिक्स करने के बाद हम फाई प्रेंग पेंगे इसको दो मिनट के लिए भग कर रख देंगे फ्रेंज 2 मिनट हो गया है तो अभी हम चैक कर लेते आप देख सकते हैं इस आप है इसको मिक्स करेंगे अच्छे से अच्छी तरह से मिट्स कीजिए और आप हम क्या करेंगे आप ये स्टेच पे गैस स्लो करेंगे इस लो पे अभी हम सिम होने देंगे पकने के लिए रख देंगे बीच बीच में चलाते रहना बहुत ज़रूरी है सुखी सब्सेहां जल्दी से पकड़ देती हैं गपना इससे धियान रखहए थाएं तो हमक ऐना देंगे एक टाइम आप शाल आप एक तो अब थी त्री तो कि आप थेख सकते कहते चुप अब चुप लिए ने बोल्या आप टेख सकते कि बीच चुपते हो अब टीच चलाए यह अराम से जब जालों पर आपका जब गाएगे इसको जब जादा नीए से भी दो मिनट और हम फूप करेंगे इसी तरह है तो फूप पर एक दूसे से और मैने से ओर रग गया है और भी है अब हम चेक कर लेते हैं अब यह सुपली तरह से फूप हो गया है अगर आपका सलग रहा है कि इसमें ओयल जादा है तो आप स्टाटिनी ओयल कम कर दीजिए बत यह पपने के वाद की तरह ओयल इस सब्सक्राइट हो चुका है दीजिए आपको खूब ही अपने अप्राइटिंग यूज़ कर सकते हैं। यह कमप्रेटली तूप हो गया है तो अगर इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। यह बहुत ही युमी इसम्पल सी रेसिप्ली लौके की हमारी तैयार है। झाल झाल